Hello guys, Ram Ram ji, welcome back to our vlog. कैसे हैं आप? होप अच्छे होंगे। मैं यहाँ बहुत अच्छे से हूँ। और चलिए शुरुआत करते हैं इस व्लॉग की इन बहुत ही खूबसूरत से, प्यारे से और न्यारे से फूलों के साथ। तो जो February का जो महीना है वो होता है बहुत सारे काम का। garden में बहुत सारा काम करना होता है। बस सोचा कि क्यों ना आपसे शेयर किया जाए। अगर आप नहीं कर रहे हो अभी तो अभी कर लीजिए। मतलब 10-12 February जो होती है ना, 10-12 दिन के अंदर अंदर आप कर लीजिए तो आप जो है गर्मियों के लिए तैयार हो जाएंगे अपने garden को फिर से हरा भरा बनाने के लिए। तो ये काम जो है ना वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो सोचा चलिए आपको भी बता दूं, अगर आप बिगनर्स हैं, नए हैं gardening में और नहीं पता है तो आप ये काम ज़रूर कर लीजिए। तो ये देखिए जो गर्मियों का जो यहाँ पर मैंने पूरा झुंड लगाया हुआ था, भर रखा था ये वाली क्यारी, आपने देखा होगा। अगर आप डेली व्लॉग्स देखते हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ सारा का सारा जो है पूरा भरा पड़ा था। आज मैंने ये सब क्लीन कर दिया। लगभग अब ढाई और तीन I think बज रहे होंगे शाम के, और मैं सुबह से लगी हुई हूँ, अभी नहा धोकर आई हूँ और अभी भी मेरा काम जो है ना garden में बचा हुआ है। तो सोच रही थी कि चलो वीडियो भी बना लेती हूँ, आपको दिखा देती हूँ, ये शेयर कर दूंगी कि क्या-क्या करना चाहिए। तो February के मिड तक आप उससे पहले पहले ये काम निपटा लीजिए अपना। जितने भी पौधे आपने रखे थे ना इकट्ठा करके, वो सारे आप जहाँ जहाँ पर जगह होती है अपना गर्मियों के पौधे रखने की, वो आप रख लीजिए। जैसे कि ये देखिए, ये सारे पौधे थे मेरे यहाँ पर। ये है चंपा का है, गुड़हल के थे बहुत सारे, जटरूफा के थे, और इधर ये टिकोमा की बेल थी, और ये इधर इरेंथेमम है, और नीचे ये देखिए आपको साफ दिख रहा होगा क्योंकि पूरा पत्तों से भरा पड़ा था ये एरिया। अभी वो एरिया रह गया उधर वाला, आधी क्यारी तो मैंने साफ कर दी है और आधी इधर से रह गई है। ये देखिए जो ये वाली क्यारी है, यहाँ पत्ते देख रहे हैं आप, ये देखिए ये जो पत्ते देख रहे हैं आप, ये सारा हमारा एक गोल्ड होता है। मैंने सारा इकट्ठा करके इसको दिया है किसी, मतलब ये पूरा का पूरा जो है ना कंपोस्ट में हमारे काम आ जाएगा। जो लीफ कंपोस्ट होती है ना वो इसी से ही बनती है। तो आप इसको कबत और इसको उठाकर रख लीजिए, अपने किसी भी गमले में नीचे लगा दीजिए और खाद ऑटोमेटिकली आपकी बन जाएगी। तो बस यही काम था कि आप अपनी सब पौधों की कटिंग कर लीजिए। देखिए जैसे मैंने इसकी ये कटिंग्स हैं सारी ऊपर ऊपर से सारा छांट दिया है, छोटे छोटे जितने भी कलियां आ रही थी और छोटी छोटी जितनी भी आ, मुझे कटिंग करनी थी, अभी इनकी और करनी है, कहीं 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 कलियां हैं, वो सारी कलियां मैं निकाल दूंगी क्योंकि आ, अगर कलियां मैंने छोड़ दी तो वो फूल खिलाने में एनर्जी लगा देगा। और ये देखिए बंदर आ गए हैं।
फूल खिलाने में एनर्जी लगा देगा, जैसे इस तरह की ये कलियाँ हैं ना तो इनको सारी को मैं काट दूँगी लगभग, यहाँ से काटूँगी और ये सारी कटिंग्स छोटी छोटी सी मैं कट करके छोड़ दूँगी इनको, ताकि पौधा जो है अच्छे से बढ़ने पर अपना अपना जो है और नई नई ब्रांच निकालने पर ताकि हम फूल ज़्यादा पा सकें। इसी वजह से सारी कटिंग मुझे करनी है। बहुत सारे प्लांट हैं जिनकी कटिंग करी है, वो सारा मैं आपको दिखाऊँगी। इधर कैना लिली की छोटी सी क्यारी है जो कि मैंने काट छांट कर रख दी है। बिल्कुल सूखे पत्ते, ये देखिए आप नीचे देखेंगे तो सूखे पत्ते ही पत्ते पड़े हैं। ये सब कैना लिली के पत्ते हैं जो कि मुझे सारे निकालने हैं। और नए नए पौधे देखिए नए नए पौधे आ रहे हैं ये। अब ये खुद ब खुद उग जाएँगे। और जो ये वॉन्डरिंग जू थी मेरी उधर दीवार पर लगी हुई थी, मैंने इसे हटा दिया क्योंकि अब देखिए वॉन्डरिंग जू को जो है बिल्कुल भी धूप पसंद नहीं आएगी, इसको छाया चाहिए, तेज धूप का पौधा नहीं है वॉन्डरिंग जू। और ये देखिए एक ये पौधे हैं, ये दोनों जो सिनेरेरिया के हैं, ये भी आज बहुत तेज़ धूप थी, मैंने यहाँ रखे हुए थे, पूरी सर्दी सर्दी यहाँ हो गए रखे हुए, लेकिन अब मैंने उठाकर इन्हें यहाँ रख दिया है क्योंकि धूप बर्दाश्त नहीं हो रही थी। जो फूल हैं वो हल्के हल्के मुरझाने लगे थे और ये देखिए अब बहुत ही खूबसूरती से ये टिक रहे हैं, तो इन पौधों को भी धूप नहीं चाहिए होती है। ये एक इकलौता ऐसा पौधा है जिसके फूल जो होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खिलते हैं और बाकी सारे पौधों की मैंने कटिंग्स कर दी हैं और कटिंग बना रही हूँ। ये देखिए इधर है ये जो करी पत्ता है, नीम है और ये बड़ा वाला गुड़हल है मेरा और ये कचनार का पौधा है। बहुत सारे पौधे कनेर के हैं, इनकी कटिंग्स भी बनाती जा रही हूँ और धीरे धीरे करके मैं अपने garden में यही काम कर रही हूँ कि कटिंग भी बना रही हूँ और इनकी कटाई छटाई जो हो रही है ना, जो होनी बहुत ज़रूरी है, जिसे प्रूनिंग भी बोला जाता है, वो भी कर रही हूँ मैं। तो अगर अभी तक आपने प्रूनिंग नहीं की है तो आप करना शुरू कर दीजिए, यही राइट टाइम है इनकी प्रूनिंग करने का और फिर इनको खाद देने का। ये देखिए मैंने इनमें खाद वगैरह अच्छे से इनकी गुड़ाई करके खाद वगैरह डाल दी है, तो थोड़ा थोड़ा करके ही होगा, एक साथ मेरे से नहीं हो पाएगा। और ये देखिए ये सारे पे मैंने गुड़ाई करके इनकी जितनी भी खरपतवार उगरी थी ना, वीड्स जिसे बोलते हैं, वो सारी मैंने निकाल दी है। और ये रेन ले ली है, इसमें से देखिए कितना सारा सूखे हुए पत्ते इसके जो निकल गए हैं, बहुत सारे सूखे हुए पत्ते निकले हैं। ये है मेरा मेहंदी का पौधा, इसकी भी मैंने कटिंग कर दी है। और बहुत सारे पौधे हैं जिनकी मैंने सबकी कटिंग वगैरह सब करके एकदम रेडी कर दिए हैं। और ये देखिए ये शमी का पौधा है जिसकी कटिंग मैंने कर दी है। ये सब जो गर्मियों वाले पौधे थे ना, वो सब मैंने उठाकर वहाँ रखे हुए थे इकट्ठा करके, बिल्कुल भी जगह नहीं थी, भर दिया था सर्दियों में, क्योंकि सर्दी से बचा रखना, बचा के रखना था इनको।
तो अब ये, अब धूप अच्छे से आने लगी है और सर्दी भी कम हो गई है तो मैंने शमी का प्लांट निकाल दिया है बाहर और यहाँ पूरा दिन की धूप भी लगेगी इसको और इसकी सारी कटिंग्स देखिए मैंने कर दी है। कटाई करके क्या होता है दो दो ब्रांच निकलती हैं तो उससे हमारा पौधा घना हो जाता है। तो ये काम आप ज़रूर कीजिए। और ये देखिए गुड़हल की कटिंग कर दी है, रात की रानी की कटिंग कर दी है और इधर जो छोटे छोटे सारे प्लांट थे ये सब की इनकी कटिंग मैंने कर दी है। ये पिछले जो सर्दियों से पहले अक्टूबर में मैंने कटिंग्स लगाई थी ना, वो सारी बाहर निकाल कर रख दी है मैंने। और ये मोगरा की कटिंग है जो कि कर दी है मैंने और खाद डाल दी है। जिन गमलों की मैं कटिंग करती जा रही हूँ और उनको मतलब प्रॉपर तरीके से ही मैं उसको सेट करती जा रही हूँ, जैसे कि खाद डालना है या एन पी के वगैरह डालना है या कोई भी चीज़ डालनी है एप्सम सॉल्ट वगैरह डालना है, वो सब मैं डालती जा रही हूँ और उसको फाइनल टच देती जा रही हूँ। एक एक दो दो पौधे कर रही हूँ रोज़ तो ऐसे ही करके होगा, एक साथ नहीं होगा। ये अजवाइन की कटिंग्स मैंने जो है वो लगा दी हैं और अजवाइन की कटिंग है और जेड प्लांट की कटिंग है, ये सारी मैं लगाती जा रही हूँ। और अगर इधर दिखाऊं तो ये देखिए सारी जटरोफा की है, ये कटिंग वगैरह मैंने कर दी है। सारे प्लांट आपको बिल्कुल गंजे नज़र आएँगे। और ये लेंटाना है, इधर पिलखन है, इधर बहुत सारे ये देखिए उसके हैं, आ, ये क्या थनबर्ग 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 का पौधा है, इसकी कटिंग मैंने कर दी है। सारे पौधे में से सब डंडियाँ वगैरह, पत्ते वगैरह सब निकाल दिए हैं। उधर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर भी ये देखिए सारा मैंने जो है कटिंग वगैरह सब कर दी है, अच्छे से कर दी है। और मेरे जो ये देखिए कैक्टस के जो हैं क्राउन ऑफ थॉर्न भी बोला जाता है, यूफोरबिया मिली भी बोला जाता है, और ये कैक्टस की ही वैरायटी है। इसमें फूल आ रहे हैं क्योंकि इसका अब फूलों का सीज़न है। सारे टॉप पे देखिए फूल फूल आपको नज़र आएंगे, कहीं पर कलियां बन रही हैं तो कहीं पर फूल खिल गए हैं। और ये सारी कटिंग्स मैंने इजीली कर दी हैं और आप चाहें तो इनमें से कटिंग बना सकते हैं मेरी तरह। आगे बने रहिएगा, मैं आपको कटिंग्स भी दिखाऊंगी सारी कि मैंने कितनी सारी कटिंग्स बनाई हैं। और कटिंग्स तो मैं बना रही हूँ लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं रखूँगी कहाँ, और बनाए बिना भी नहीं रहूँगी मैं। ये देखिए ये करी पत्ता है जो कि मैंने सारे यहाँ से ये सूखे पत्ते निकाल कर निकाल दिए हैं यहाँ से, और इसकी कटिंग अभी मुझे ऊपर से भी करनी है और रात की रानी की कटिंग भी थोड़ी सी और करनी है मुझे, इसको भी मैं करूँगी। तो चलिए है, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। और ये जो लेमन ग्रास थी इसको मैंने जो सूखे सूखे बहुत सारे पत्ते थे वो सारे निकाल दिए हैं। अभी उधर से सारा काम रह रहा है, ये वाला गमला, ये वाला गमला, और ये जो बड़े बड़े पॉट्स हैं ये रह रहे हैं, और उधर वाला सारा एरिया मुझे कल करूँगी मैं क्लीन, क्योंकि एक साथ नहीं हो सकता है। इस एरिया में मेरे लगभग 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 ढाई सौ से तीन सौ गमले रखे हुए हैं तो बहुत मुश्किल हो जाता है। आइडिया नहीं है कितने हैं मतलब ढाई सौ तो I think हैं ही हैं, ये तो पक्का पता उससे ज़्यादा ही होंगे, कम नहीं है। और ये इसकी कनेर की कटिंग भी मैंने कर दी थी। और इधर ये देखिए, ये उग रहे हैं हमारे आ, क्या बोलते हैं मैक्सिकन पिटूनिया। मैक्सिकन पिटूनिया भी अपने आप ही हो जाते हैं ना तो मैं ग्रो नहीं करती हूँ कभी भी खुद ही हो जाते हैं। इतना बढ़िया सा प्लांट होता है ये। और ये देखेंगे तो आप इधर मैंने लगा दी है टर्टल वाइन। टर्टल वाइन के मुझे बहुत सारे प्लांट अभी बनाने हैं प्लांटर्स बनाने हैं। और इधर ये देखिए जटरूफा की कटिंग्स है मोगरा की कटिंग्स है इधर जटरूफा की कटिंग्स है इधर कनेर की कटिंग्स हैं डहलिया की कटिंग्स हैं सॉरी गुड़हल की कटिंग्स है, रात की रानी की कटिंग्स है, थनबर्ग की कटिंग है, लेंटाना की कटिंग्स है, इरेंथेमम की कटिंग है, वंडर जू, वंडरिंग जू की कटिंग्स है। आप थक जाएँगे सुनते सुनते, मैंने इतनी सारी कटिंग्स लगाई हुई हैं। ये अक्टूबर में जो कटिंग्स लगाई थी ना उसकी मोगरा की, ये वो है, देखिए सर्दी सर्दी मेरा पौधा जो है ना पनप गया है, क्योंकि पौधों के अंदर घुसेड़ दिए थे मैंने सारे, और बिल्कुल भी इनको ठंड नहीं लगी है, और मेरे पौधे चल रहे हैं। और ये देखिए ये तुलसी का जो पौधा है, ये मैंने बिल्कुल इसकी कटिंग कर दी है, थोड़ी सी और कटिंग करूँगी इसकी मैं अभी, क्योंकि और थोड़ी सी छांटनी है मुझे। ये दोनों तुलसी मेरी सही है, पत्ते झड़ गए हैं, पत्ता एक भी नहीं है, लेकिन इनकी कटिंग कर दी है, फिर दोबारा से ये हरी हो जाएँगी। इसमें तो मैंने खाद डाल दी थी, गोबर खाद, और इसमें बाकी अभी इसमें डाल दूँगी, क्योंकि सारा काम नहीं कर पाई। अभी ये सारे जो रह रहे हैं, अभी गुड़ाई के लिए पड़े हैं सारे के सारे पौधे, अभी गुड़ाई करूँगी इनकी। और बस ये जो है अब पिटूनिया है जो पनपने शुरू होंगे, अब इनका लास्ट टाइम चल जाएगा, बस इसी महीने ये रह जाएँगे, उसके बाद मार्च आते आते ये सब ख़त्म हो जाएँगे। तो ये तो एंड चल रहा है इनका ही लगाइए। और अभी एक महीने तो भरपूर फूल देंगे ये सर्दियों के जितने भी पौधे हैं ना, पूरा फूलों से भरा रहेगा ये garden, February February तो पूरा रहेगा। तो चलिए इनको तो एंजॉय करेंगे ही हम। वो सारा वहाँ देख रहे हैं ना आप, सारा फैला हुआ है अभी garden, पूरा का पूरा फैला हुआ है। एक साथ एक दिन में बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि मैं किसी की हेल्प नहीं लेती हूँ, मेरे पास माल ही नहीं है इसी वजह से। और ये दो बंदे मेरे यहाँ आए हैं नए, ये देखिए ये बंदरों की देख रेख करेंगे यहाँ पर। मैंने इनको रख लिया है और इनसे कहा है कि आप प्लीज़ दोनों बंदरों की देख रेख करना मेरे garden में। तो ये दोनों मैंने यहाँ रख दी हैं। और यहाँ पर ये गुलाब वगैरह है, इनकी गुड़ाई वगैरह मैं कर चुकी हूँ तीन चार दिन पहले। और यहाँ पर अभी ये बच रहा है मधुकामनी का पौधा है, इसकी गुड़ाई वगैरह करनी है, खाद डालनी है। तो खाद क्योंकि मैं रुक भी इसलिए गई थी क्योंकि मेरा खाद का कट्टा बिल्कुल खाली हो गया, खाद मुझे और मंगवानी पड़ेगी। इधर ये है अपराजिता की जो है कटाई छटाई मैंने कर दी है सारी।
अभी ये सारे पौधे हैं जो कटाई छटाई करनी है, जिनकी कटिंग्स करनी है मुझे, मीन्स प्रूनिंग करनी है इनकी। और करने के बाद जितनी भी कटिंग्स मैं और लगाऊँगी, अभी ये हाइब्रिड चंपा है, हाइब्रिड चांदनी सॉरी, इसकी कटिंग्स भी मैं लगाऊँगी, लगानी है मुझे, और पौधे बनाने हैं। और रखूँगी कहाँ ये अभी मुझे कुछ नहीं पता है, इसकी गारंटी नहीं है कि मैं ये जगह बता दूँ आपको कि यहाँ रखूँ, अभी कुछ नहीं पता है। तो जो अब February का महीना है ना, वो सारा कटिंग्स लगाने का और ग्रोथ का महीना है, क्योंकि इस मौसम में कटिंग्स बहुत अच्छे से चल जाती हैं। और क्योंकि कटिंग्स को क्या चाहिए, धूप भी अच्छी चाहिए और ठंड भी अच्छी चाहिए। तो आज का मौसम जो है ना, अब का जो February का मौसम होता है वो ऐसा ही होता है, रात की ठंड होती है, दिन में धूप मिल जाती है हमारे पौधे को एनर्जी के लिए। तो बस यही मौसम चाहिए। कल मैं लगाऊंगी इसकी कटिंग, दूसरा क्रोटन है उसकी कटिंग, तो क्रोटन्स की भी कटिंग्स मुझे लगानी है। तो ये सारा काम मैं कल निपटाऊंगी। अगर आपने नहीं किया तो आप कर लीजिए ज़रूर, नहीं तो लेट हो जाएंगे और फिर हमें जल्दी से हमारी कटिंग्स भी बहुत ज़्यादा ख़राब होंगी। और आज की अगर अब लगा लेते हैं आप, आजकल में लगा लेते हैं, तो आपकी कटिंग का जो रिज़ल्ट आएगा ना, वो पॉजिटिव रिज़ल्ट ज़्यादा आ जाएगा, जिसमें कि हम खुश हो जाते हैं कि हमारी कटिंग्स बहुत ज़्यादा बन गई हैं। तो बस आप भी इसी तरीके से हैप्पी gardening करते रहिए और मेरे व्लॉग को अगर सब्सक्राइब नहीं किया ना मेरे चैनल को, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, इन्फॉर्मेटिव व्लॉग के साथ और इन प्यारे प्यारे से खूबसूरत से फूलों के साथ। अगर अच्छे लग रहे हैं ना तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.